नियोजित शिक्षकों पर कार्रवाई शुरू हो गई है। kk pathak ने एक्शन लेना शुरू कर दिया है। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। खबर बड़ी है क्योंकि कल जिस तरह से प्रदर्शन हुआ, जोरदार प्रदर्शन हुआ नियोजित शिक्षकों की तरफ से सक्षमता परीक्षा के खिलाफ। हालांकि प्रदर्शन का फलाफल ये निकला कि सरकार वार्ता को तैयार है। पंद्रह तारीख को सूबे के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी शिक्षकों से बात करेंगे और बात करने के बाद रास्ता निकाला जाएगा। तो खैर रास्ता निकलेगा, लेकिन इधर शिक्षकों पर दनादन कार्रवाई शुरू हो गई है। जी हां, शिक्षा विभाग ने पहले ही आदेश जारी कर रखा था कि जो शिक्षक बिना सूचना के या बिना स्वीकृत हुए अवकाश बिना स्वीकृत हुए अगर छुट्टी लेंगे तो उन पर कार्रवाई की जाएगी। ऐसे बहुत सारे शिक्षक प्रदर्शन में पहुंचे थे जिनका अवकाश स्वीकृत नहीं हुआ था, तो अब उन पर कार्रवाई शुरू कर दी गई है। आपको लेटर दिखाते हैं जो कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी वैशाली का है, यानी DEO वैशाली का ये लेटर है। आप उस लेटर को देखिए। लेटर में जो लिखा गया है, सभी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारियों को निर्देश जारी किया गया है। क्या कुछ लिखा गया है हम आपको बताएं। और ये लेटर तेरह तारीख को ही जारी किया गया है, यानी कल प्रदर्शन जो हो रहा था पटना में, उधर शिक्षा विभाग की तरफ से लेटर जारी किया जा रहा था कार्रवाई के लिए। तो वैशाली की तरफ से, वैशाली DEO की तरफ से जो लेटर जारी किया गया है उसमें ये लिखा गया है, आप मोबाइल स्क्रीन पर अपने ये लेटर देख सकते हैं, जिसमें लिखा गया है, विषय दिनांक तेरह दो दो हजार चौबीस को विद्यालय निरीक्षण में अनुपस्थित रहने वाले शिक्षकों के विरुद्ध कार्रवाई के संबंध में, यानी शिक्षकों पर कार्रवाई की जाएगी जो अनुपस्थित थे। और जो लिखा गया आगे, मैं पूरा लेटर आपको पढ़ के सुना दूं, जिसमें लिखा गया है, उपयुक्त विषय विषयक अंकित करना है कि दिनांक तेरह दो दो हजार चौबीस को विद्यालय निरीक्षण के क्रम में ऐसे शिक्षक पाए गए हैं जिन्होंने लिखित रूप से विधानसभा घेराव व प्रदर्शन में हिस्सा लेने हेतु आवेदन देकर विद्यालय में अनुपस्थित रहे अथवा बिना सक्षम प्राधिकार से अनुमति लिए बिना विद्यालय में आवेदन देकर निरीक्षण में गायब पाए गए हैं अथवा बिना अवकाश स्वीकृत कराए ही विद्यालय में अनुपस्थित पाए गए। अतः ऐसे शिक्षकों के अवकाश आवेदन को अस्वीकृत करते हुए एक हफ्ते के वेतन की कटौती की जाए तथा संबंधित नियोजन इकाई को अनुशासनिक एवं विभागीय कार्रवाई हेतु प्रतिवेदित करते हुए समन्वय स्थापित का अनुपालन सुनिश्चित कराए तथा उक्त विभाग के अधोहस्ताक्षरी से अवगत कराए। साथ ही ऐसे शिक्षक को प्रत्यक्षतः धरना प्रदर्शन में शामिल हुए हैं, उनके विरुद्ध विधि सम्मत कार्रवाई करना सुनिश्चित करें। तो देख रहे हैं एक्शन हो गया है शिक्षकों पर। शिक्षकों ने भारी संख्या में पटना में अपना जुटान दिखाया, सरकार के खिलाफ हुंकार भरी, लेकिन अब उन पर कार्रवाई शुरू हो गई है। एक सप्ताह का वेतन काटा जाएगा। बहुत सारे ऐसे शिक्षक थे जिन्होंने आवेदन में साफ तौर पर लिखा कि वो पटना में जा रहे हैं प्रदर्शन के लिए, वो अपनी मांग को रखने के लिए, तो ऐसे शिक्षकों पर कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। वैसे शिक्षक जो दूसरे बहाने बनाकर छुट्टी ली उन्होंने, लेकिन उनका आवेदन अस्वीकृत कर दिया गया, उन पर भी कार्रवाई की जाएगी। और एक सप्ताह का वेतन वेतन शिक्षा विभाग की तरफ से काटा जा रहा है। यानी kk pathak का डंडा उन शिक्षकों पर चला है जो प्रदर्शन कर रहे थे पटना में। पटना में प्रदर्शन के दौरान लाठीचार्ज भी हुआ, शिक्षकों ने लाठी भी खाई और अब जो शिक्षक छुट्टी में गए थे उन पर कार्रवाई भी होगी। यानी प्रदर्शन तो किया, सफलता जरूर मिली, लेकिन शिक्षा विभाग अब आगे कार्रवाई करने जा रहा है। कड़ी कार्रवाई, वेतन कटौती तो होगी ही, साथ ही साथ उस पर उन शिक्षकों पर आवश्यक कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। तो kk pathak ने अपना एक्शन लेना शुरू कर दिया है। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।